कैसे हूँ आप सभी लोग काफे अच्छ होंगे आज में आप लोगों को बताने जा रही हूं कि किस तरीके से आप लोग अपना ओफिस मेकप लोग कर सकते हैं यानि कि अगर आप लोग भी ओफिस जाते हो जॉब करते हो तो आप लोग किस तरीके से अपना लोग क्रेट कर सकते हैं यानि कि जो ओफिस का लोग होता है वो क्रेट कर सकते हैं ज्यादा कुछ लगाने की जुरुत नहीं होती है बस दो तीन चीज़ों को ही आप लोग ने ल I hope guys कि आप लोग को ये वीडियो कासी ज़ादा पसंद आएगी तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें तभी जागे आप लोग को पता चलेगा कि मैंने इस लुक को ग्रेट करने के लिए यानि कि अपना जो ये ओफिस लुक है उसे क्रेट करने के लिए मुझे किन-किन ची अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चेनल को भी सबस्क्राइब कर देना है तो चलो जाट अबग नहीं करती हो और आप लोग को दिखाती हूँ आप लोगों ने पिस तरीके से तरीके का मेकप लुक क्रेट करना है उसे जाने के लिए तो आईए देखीएgos So guys, सबसे पहले मैं यहां पर अपने face को clean करूँगी, मैंने यहां पर एक wipes ले लिया है, wipes की help से मैं अपने face को अच्छे से clean कर लूँगी, वैसे तो friends, मैंने face से कुछ लगाए नहीं था, बस moisturizer लगाय था, बट फिर भी face को clean करना बनता ही बनता है अगर हम कोई makeup कर रहे हैं तो अब मैं यहां पर यूज कर रही हूँ गुड़ वाइफ का रोज ग्लो टॉनर जो कि मेरा ओल टाइम फैवरिट है मुझे तक काफी जादा अच्छा लगता है टॉनर तो अब मैं लगाने वाली हूँ निव्या का सॉफ्ट मौशियराइजर क्रीम जिसे मैं आज कल विंटर में डेली पॉलो करती हूँ और जो मुझे काफी ज्यादा अच्छा लगता है मैं यहाँ पर ज्यादा क्वांटिटी में मौशियराइजर नहीं लिए है बस थोड़ा सा ही लिया है और इससे मैं डेप डेप करके अपने फेस पे लगा दूगी और फिर अच्छे से अपने फेस पे अपलाई कर दूगी मैंने अच्छी से इसे अपने फेस पे अपलाई कर दिया है और गाईज आप लोग मेरे देख सकते हैं जो मेरे चिक हैं बिल्कुल चिक पर मेरे इतना जादा मतलब जाईयां होती है न कुछ इस तरीके की हो गई है जो कि अलगी से मतलब आपको दिखी रहे होंगे बिल्कुल ड्राइनस हो जाती है मेरे फेस पें बताने सकती हूँ जिसे बोलते हैं दाग या धब्बे टायब के हो जाता है बट कुछ नहीं कर सकते हैं मैं फिर भी मॉश्चराय दे लगाती हूँ कि हो जाए ठीक बट कुछ नहीं होता है अब मैं गाईज अपने आइब्रो को सेट कर का है क्योंकि जातार में ब्राउन कलर का ही आईब्रो पैंसिल यूज करके हूँ बट अभी मैंने थोड़ा सा ब्लेक कलर का किया हुआ है क्योंकि अगर हम ओफिस लुक कर निकालते हैं तो हलका सा मतलब जो हमारी थ्रेडिंग होती थोड़ी सी हैवी मतलब अच्छी दिखन तो आई मेकप करने के लिए कौन सा कलर मुझे चूज करना है वो उसके बार में मैं सोच रही हूँ कि कौन सा कलर लगाया जाए बट हमें जादा डाक नहीं करना क्योंकि ओफिस में से अतना जादा फुली मेकप में जाते हैं बट बहुत इतार लाइट मेकप रखना दो यहां पर मैं चूज कर रहे हूँ क्रीम कलर लाइट क्रीम कलर क्योंकि वसे तो अपने आखों पर यह डाक सरकल दिख रहा है जो थोड़ा सा मतला छूप जाये लगा सकते हैं आप लोग तो दोनों साइड में इससे अच्छे से अपलाई कर दूंगे अपने दौनों पिंग कलर चूस का लिया है पिंग कलर को भी मैं अपने आई लेट के ऊपर से अपलाई करूंगी ताकि जो मत्तब मैं जो अपने आई मेकप का जू लूक को दूंगी थोड़ा सा डिफरेंट आ सेगे वैसे तो मैं इसमोकिक लूक देना चाहरी हूं अपने आई मेकप को बट इसके बाद यहां पर मैं ब्लैक कलर चूस कर रही हूं आई शेडो से इसे भी मैं जादा कॉंटिटी में नहीं लूंगी बस थोड़ा सा ही लूंगी बट आप लोग देखिए गाई इसका जो मतलब इसको थोड़ा सा लेने में ही यह कितना जाला डार्क मतलब एकदम से ऐस लूंग चाहती थी और आप लुक देख सकते हैं इसे लगाते ही एक इसमोकी लुक हमारी आई इस पे आही गया है उसके बाद मैं यहां पर हलका सा शिमरी सिल्वर करल ले लिया है क्योंकि मैं चाहती थी कि थोड़ा सा एक अल्ला मैंने इसको अपने आई लेड पे हलका हलक आप लोग देख सकते हैं गाइस बहुत अच्छा लुक आ चुका है मेरे आई मेकप का और अब मैं लगाने जा रही हूं मसकारा यह ब्लू हवन का मसकारा है और यहां पर मैं आई लाइनर इसकिप कर रही हूं क्योंकि मैंने स्मोकी लुक क्रेट क्या हुआ है तो इसमें में को आई लाइनर लगाने के जरुवत नहीं है उसके बाद मैं अपने आखों पर लगा रही हूं काजल उसी पैंसिल से लगा रही हूं काजल जो इससे मैंने अपने आई जिससे मैंने अपने आइब्रो को सेट किया था तो हलका हलका जादा मतब एक दम से डार्क नहीं करूंगी थोड़ा सा लाइट ही रखोंगे कादल को अग्दम से मोटा नहीं करूंगी और उसके बाद आप लोग लिख से मैंने यह लाइट ग्रे कलर बोल सकता अच्छे से इसमच कर लिया है ताकि अलग से लुक आ जाए उसके बाद मैंने फिर दुबारे यहां पे आई मस्कारा यूज किया क्योंकि मैंने नीची की और मस्कारा नहीं एपलाई करने वाली हो एंडवाई वी की सी सी क्रीम और आप लोग सोचेंगे इतना पुराना क्य पुराना लग रहा है बट पुराना नहीं है क्या करें गरीब लोग है कहां से लाए एक दम से इसलिए अभी जो है उस महें गुजारा चला रहे हैं जब यह पूरी तरीके से खतम नहीं इंडिया आपको पता है जब तक कोई चीज हम अच्छे डंग से वह ना कर देना तब और एक स्मुच की एउत में इसे आपने फेस पे ऐप लाई कर दूँंगा bono यह बात गाया बारी आती का है आप मैं अपने फेस पे लगाने वाली हो ब्लश जो की बहुत ही जाड़ा जरुरी है गाई तो मैं अपने चिक बॉंड पे ब्लश लगाऊंगी टाके मेरे जो चीक हैं थोड़ा से सुन्दर लगें तो यहां पर मैं पता ब्लश यूज नहीं कर रहे हूं मैं क्या यूज सब्सक्राइब लेट ब्लश जाती है और आप लोगों को भी अपने पे ब्लश लगाना है और आपके पास ब्लश है नहीं तो आप लोग जो की सिक होती है उसे भी थोड़ा सा लगा के लगा सकते हैं आप लोग देख सकते हैं गाई तो मैने थोड़ी सी लिप्स्टिक लगा थी और देखिए इतने जादा पिंक-पिंक मेरे गाल लगा रहे हैं तो अगर आप लोगों के पास नहीं है तो आप लोग यह जुगाण कर सकते हैं और अगर है तो आप लोग भई उसी को लगाओ बट मैंने इस तरीके से बताए क्योंकि जादा लोग आपको दिखाते हैं यह ब्लुश लगाने के लिए लेकिन मैंने इसलिए बनाया कि जिसके पास नहीं है तो उनको हेल्प हो जाएगी वह इस तरीके से लगा सकते हैं तो यहां पे ब्लश भी हमारा हो चुका है और आप बार यह आती है गाइज हाइलाइटर की जो कि मेरा और टाइम फैब्रेट है मुझे तो बहुत अच्छा लगता लगाना तो मैं हाइलाटर अप कि मुझे लगता है शाइन फिर्स पे जादा ने चाहिए वहले मेकप कर बट शाइन होता है तो यहां पर मेकप होता है हमारा डन और अभी मैं अपने होंटों पर लगा रही हूं लिप क्लॉस जो कि है नीविया का यह हमारे होंटों को बहुत जादा सोफ्ट रखता है क्योंकि अगर आफीस जहाते हैं हम सिरे नीड ओट पे याऽ वेसे तो अपनी ये葉न का थिनकींग होता है Rec객 मुझे लगता है कि मुझे दॉई पर कैना चाहिए जो कि इंडू मैप पूर पर तो अमंछी से यहां प्लाई को जहां से कजुब बहुत ज्यादा अच्छा मैक अप लग रहा है बिलकुल सिंपल सब मैक अप लग रहा है सो मैक अप हो गया है मेरा कंप्लीट और अब मैं अपने बालों की थोड़े सी हैस्टाइल करूंगे वैसे हैस्टाइल क्या करने बट जिस तरीके से ओफिस जाने के लिए लोग रेडी पूरा दिन खुले रख सकता है बाल इसलिए सबसे बहले में अपने आगे के बालों के थोड़ा सा पोश्यन लोंगे ज्यादा ने लोंगी और उसको थोड़ा सा पीछे ते पकड़के आगे के और एक पफी स्टाइल दे दूँगी मतलब होता है ना पफी स्टाइल दे जो कि मुझे पसंद है उसके बाद में अपने साइड के बालों को निकाल के और थोड़ा उंचा मतलब पीछे से उंचा करके और एक यहां पर एक रबर्ट बैंड के हल्फ से एक पॉनी बना लोंगे तो देखिया आप लोग पॉनी मेरी बन चुकी है है साल मेरा रेडी हो चुका है डन सो गाइस बताइए आप लोग लग रही हो ना ओफिस वाली मेडम तो यह था गाइस मेरा फुल मैकाप लुक जो कि आप लोग अपने ऑफिस झाने के लिए कर सकते हैं अगर आप लोग जौप करते हैं ऑफिस जाते हैं जैते हैं यह कुछ भी अगर आपका कैस्टेप काम है उसमें आप लोग अगर इस तरीके का्षी मेरा काव 기죠 बहुत सिं झाल झाल